हेलो गाइस, मैं स्वाति। आज मैंने एक कांग्रेस नेता जी हैं जो बहुत इंटेलिजेंट हैं, उनका ट्वीट पढ़ा और वो बहुत इंटेलिजेंट हैं। उन्होंने सारे डॉट्स अच्छे से कनेक्ट किए, वो सारे डॉट्स कनेक्ट करके बहुत कुछ समझ जाते हैं। तो उन्होंने हमें बताया कि 1990 में जो ये एक्सोडस हुआ था कश्मीरी पंडितों का, जो उनके साथ अत्याचार हुआ था, ये हमारे ही कारण हुआ था। जो हमारे आडवाणी जी हैं, उन्होंने 1990 में उन्होंने जो राम मंदिर के लिए रथ यात्रा निकाली थी, उसका ही रिपरकशन था, उसका ही आफ्टर शॉक था कि कश्मीरी पंडितों के साथ ये हुआ। तो ये सुन के तो मुझे बहुत डर लगा कि भाई अगर ऐसा हुआ तो कहीं भी कोई ऐसा प्रोटेस्ट कर रहा हो अपने अपना कुछ पाने के लिए या अपनी बात कहने के लिए, तो फिर जहाँ हम माइनॉरिटी में होंगे वहाँ तो हमें भगा दिया जाएगा, वहाँ तो हमें ऐसे ही होगा कश्मीरी पंडित, तो उसके इससे तो यही मैसेज मिलता है। तो मुझे काफ़ी डर लगा ये सुन के। आ, अच्छा, मैं उनसे ये बात पूछना चाहती हूँ कि ये जो एक्सोडस था, जैसे कि अभी हमने पढ़ा है और सब बहुत सारी जगह सुना है कि एक्सोडस फर्स्ट एक्सोडस नहीं था, ऐसे ही तरीके से उनको मार के बहुत बार भगाया गया है, सेवेंथ था। तो जो थर्ट ये थर्टीन सेंचुरी से जो सिलसिला ये जारी है, तो जो बाबर कर रहे थे, जो जो है औरंगज़ेब ने किया, जो बुत शिकन ने सारे मंदिर तोड़े और लोगों को बेरहमी से मारा, तो वो भी इसी के रिपरकशंस थे, बता सकते हैं? या फिर वो उसके लिए हमारे यहाँ के कौन से लोग ज़िम्मेदार हैं, तो वो बता दें तो हमें ज़्यादा हिस्ट्री क्लियर हो जाएगी। जैसे कि हमेशा से हम लोग को हिस्ट्री बताते चले आ रहे हैं, हिस्ट्री की बुक्स में काफ़ी कुछ इनके बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन रहता है अच्छे से, तो ये अगर हमें बता दें। और अच्छा, ये थोड़ा सा ये भी बता दें कि गुरु तेग बहादुर जी जो मरे थे, उसके जो उन्होंने अपना बलिदान दिया था, वो उसका भी कारण ही हमें बता दें। आ, या मोपला पे थोड़ी लाइट, अपना ज्ञान की थोड़ी जो है लाइट बिखेर दें, आ, मारी झांपी के बारे में बता दें, या जो डायरेक्ट एक्शन डे था आ, जिसके लिए जो सोहरावर्दी कलकत्ता में जो हो रहा था उस टाइम 1946 में, उसके बारे में हमें थोड़ा सा बताएं। और ये जो अगर रिसेंटली रिसेंट के टाइम में तो ये हमें ये बता दें कि जो मेरठ के कैराना के कैराना में हो रहा था वो क्या था। Thank God, मुझे तो लगता है योगी जी आए तो वहाँ पे लोगों का रिहेबिलिटेशन हो गया, नहीं तो ये लोग उसको भी बहुत अच्छे से एकदम अपनी बुक्स में खूब अच्छे से बच्चों को जब उस टाइम पढ़ते तो बहुत अच्छा जो है हिस्ट्री लिख के मिर्च मसाला लगा के अच्छे से बताते। और अगर ये बताएं मुझे हरियाणा के जो मेवात में हो रहा है वो क्या है, जिसके ऊपर सुरेंद्र जैन जी जो है वीएचपी के जो हैं वो काफ़ी कुछ बोलते हैं, अगर आपको उसके बारे में जानना है तो आप उनके वीडियोस देख सकते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इनके बारे में ये क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि बाकी सारी चीज़ों का तो इनके पास बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन रहता है। अच्छा, ये एक और चीज़ कहते हैं कि वहाँ जो इन्होंने वहाँ जूस से मूवीज़ देख के या फिर जाके या समझ जैसे भी इन्होंने बुक्स से चुराया हो या मूवीज़ से देखा हो, इनका एक्सप्लेनेशन ये रहता है कि जैसे जूस वहाँ पे वेल स्टैब्लिश थे और इसीलिए उनके साथ इतना नशंस चीज़ें हुई, उनको जलाया गया और गैस चैम्बर्स में डाला गया, तो क्योंकि वो वहाँ वेल टू do थे, बहुत स्टैब्लिश थे, अच्छी अच्छा पैसा कमाते थे, तो एग्जैक्टली सेम चीज़ यहाँ कश्मीरी पंडितों पे अप्लाई करते हैं कि ये वेल टू do लोग थे और ये सारी हाई पोस्ट कवर किए थे, सारी गवर्नमेंट जॉब्स इनके पास थी, तो लोगों को आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल रहा था बाकी लोगों को, और ये कश्मीरी पंडितों को भगाना ही एक चारा था, तो उन्होंने उन्हें वहाँ से भगाया क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत प्रताड़ित करते थे बाकी ये लोगों को। तो इनका एक ये भी पक्ष रहता है। तो इनके हिसाब से कि हम जो अपने घरों में रह रहे हैं, हमने मेहनत करके पढ़ाई करी है, हम कुछ जॉब कर रहे हैं, तो कल जो झुग्गी में रहने वाले लोग हैं ये आके हमारा गला रेत दें, तो फिर इनके पास ये एक्सप्लेनेशन होगा कि क्योंकि वो लोग अच्छे वेल टू do नहीं थे, गरीब थे और उनके पास ये राइट था कि वो आके हमें हमारे घर में मार दें क्योंकि वो गरीब थे। गरीब होना उनके लिए ये एक कोई भी जुर्म करने का, कोई भी किसी कुछ भी चीज़ करने का ये एक जो है एक्सप्लेनेशन होता है कि वो गरीब हैं। तो ये सारी चीज़ें मुझे समझ में नहीं आती हैं। लेकिन ये जो मूवी है इसके बारे में बात करते हैं। ये मूवी इन लोगों के मुंह पे एक करारा तमाचा है। इस मूवी ने लोगों के पावर को इन्हें दिखाया है। इनकी गंगूबाई ले लीजिए या फिर जो भी इन्होंने अभी रिसेंट रिलीज़ इनकी बड़े बजट की और बड़े हीरोज़ की मूवी है, इन सबको पीछे कर दिया है। मैं तो कह रही हूँ कि शायद ये पुष्पा के रिकॉर्ड्स को भी ब्रेक कर देगी। आ, ये एक जैसे मैं प्रतीक भैया का देखती हूँ वीडियो, तो वो कहते हैं कि ये मूवी नहीं एक क्रांति है। तो मुझे भी अब ऐसा फील हो रहा है जैसे जैसे ये आ, मुझे लगता था कि प्रतीक भैया बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है तो वो इसको क्रांति बोल रहे हैं, लेकिन वो सच बोल रहे थे, उन्होंने पहले से ही प्रेडिक्ट कर दिया था। ये सच में एक क्रांति है जिस हिसाब से ये पचास करोड़ के भी बजट को पार कर रही है, सौ करोड़ के क्लब में तो बहुत ही आसानी से आ जाएगी। तो ये देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। इसके बारे में ऐसी ऐसी बातें सुनने को मिल रही हैं जो इतनी शॉकिंग हैं कि लोग नहीं जा रहे हैं देखने के लिए क्योंकि दूसरे शहर में, उनके शहर में नहीं लगी हैं, तो वो दूसरे शहर के हॉल में बस टिकट बुक करा के छोड़ दे रहे हैं। इवन व्हाट्सअप पे जो लोग लिंक कुछ भेजते हैं या कुछ अपने फ्रेंड्स को लिंक सेंड करते हैं जिसमें मूवी का लिंक होता है, वो देख सकते हैं वहाँ से जाके मूवी, तो लोग मना कर दे रहे हैं कि ऐसा हम नहीं करेंगे, हम हॉल जाके देखेंगे क्योंकि उससे उसका रेवेन्यू फिल्म का कम होगा। तो ये आप इमेजिन कर सकते हैं, हम उस देश में रहते हैं जहाँ पर हम धनिया मिर्ची के साथ में भी बार्गेन करते हैं, रिक्शे वाले के साथ बार्गेन करते हैं। हम, मैं मिडिल क्लास फैमिली की बात कर रही हूँ, तो वहाँ पर जब मिडिल क्लास इंसान अपने खून पसीने की कमाई को इस तरीके से आ, किसी चीज़ पर खर्च करने के लिए तैयार हो कि वो ना भी उस चीज़ को देख पाए तब भी वो खर्च कर रहा है, उसको फ्री में मिल रही है तब भी वो नहीं ले रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि सच्चाई में कितनी ताकत होती है। ये सच्चाई की ही ताकत है कि जो है ये सब चीज़ें पॉसिबल हो पा रही हैं। सत्य हमेशा अच्छा होता है। हाँ, वो कुछ लोगों के लिए कड़वा हो सकता है, वो कुरूप हो सकता है, जो कि इस मूवी के माध्यम से है। ये सच है मूवी, लेकिन उतनी ही विभत्स है, उतनी ही कुरूप है। और मानवता के नाम पे हमें एक बार अपने आप अंदर देखने के लिए मजबूर करती है कि क्या इंसान किसी पर्टिकुलर चीज़ के को फेवर करते करते इतना गिर जाएगा, इतना जानवर, इतना वहशी बन जाएगा कि वो ये सारी चीज़ें भी कर सकता है। तो ये मूवी जो है एक अगर प्रतीक भैया के शब्दों में कहें तो वाकई एक क्रांति है और हम सब इस क्रांति का पार्ट हैं। इस मूवी में जो है इतना ज़्यादा पा, पावर है, इतना ज़्यादा सच पे बेस्ड है ये मूवी की हमारे प्रधानमंत्री जी को इस पे बोलना पड़ा, हम निर्मला सीतारमन जी ने इस पे बोला और योगी आदित्यनाथ का भी वीडियो जिसमें वो इमोशन हो रहे हैं, वायरल हो रहा है। और मध्य प्रदेश में तो पुलिस कर्मियों को जो है छुट्टी दी गई एक दिन की, वो छुट्टी ले सकते हैं कि वो इस मूवी को देखने जाएं। तो ये हमारी हिस्ट्री में जो है पहली बार हो रहा है इस तरीके का, और ये बहुत ही अच्छी फीलिंग है। ये सच्चाई की ही ताकत है। Thank you.